नमस्कार, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। मित्रों, आज का जो हमारा video है वो अंग्रेजी अल्फ़ाबेट के जो टी नाम वाले जातक होते हैं, जैसे किन्हीं का नाम तरुण होगा, किन्हीं का नाम तेज प्रताप होगा, तो जो टी नाम वाले लोग होते हैं इनकी शादी किस राशि के लोगों के साथ में होगी, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो video को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए, क्योंकि ये video T नाम वालों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण और उपयोगी होने वाला है। परंतु उससे पहले आपको video को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और video के नीचे में आपको अपना नाम कमेंट कर देना है। उसके बाद video को बड़े ही ध्यान से सुनना है। तो आइए अब हम video की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि जो भी टी नाम वाले लोग होते हैं इनका स्वभाव कैसा होता है, इनका व्यक्तित्व कैसा होता है, इनका रहन सहन कैसा होता है। मित्रों, टी नाम वाले जो भी लोग होते हैं ये लोग स्वभाव से बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी होते हैं। इसके अलावा ये लोग बहुत ज़्यादा साहसी, मजबूत और इच्छा शक्ति वाले होते हैं। ये लोग मन ही मन अगर कुछ तय कर लेते हैं कि मुझे ये काम करना है तो उस काम को करने में ये लोग हमेशा सौ परसेंट अवश्य देते हैं और किसी भी काम को करने में लापरवाही करना इनको पसंद बिल्कुल भी नहीं होता है। ये लोग मन से, स्वभाव से बहुत ज़्यादा सकारात्मक होते हैं। इनके मन में निगेटिव बातें, नकारात्मक विचार ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं होता है। मित्रों, इस नाम के जो लोग होते हैं वो एकदम आज़ाद ख्याल वाले होते हैं, यानी कि इनका विचार, इनका दृष्टिकोण हमेशा आज़ाद होता है। किसी भी इंसान की बातों के नीचे में दब कर रहना ये लोग पसंद बिल्कुल भी नहीं होते हैं। इन लोगों में जो कॉन्फिडेंस लेवल होता है वो बहुत ही ज़्यादा मजबूत होता है और ऐसा कॉन्फिडेंस लेवल अन्य राशि वालों में बहुत कम देखने को मिलता है। ये लोग हमेशा अपने जीवन में सीधी बात करने में, यानी कि किसी भी इंसान को अगर कुछ बोलना है तो उसके पीठ पीछे नहीं बोलते हैं। ये लोग आमने सामने एकदम मुंह पे सारी बातों को बोलते हैं, यानी कि सीधी बात बोलने में ये लोग बहुत ज़्यादा यकीन रखते हैं। और ये लोग अगर अपने जीवन में कुछ भी तय कर लेते हैं कि मुझे ये काम करना है तो उस काम को करने में हमेशा अपना सौ परसेंट अवश्य देते हैं। इसके अलावा इनकी कुछ कमजोरी होती है। ये लोग लाइमलाइट में रहना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, यानी कि हमेशा लोग इनके बारे में बात करें, हमेशा लोग इनको देखें, इनको ये बहुत ज़्यादा पसंद होता है। ये लोग अपने पहचान को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा प्रयास करते हैं। इनको हमेशा अपने जीवन में अपना तारीफ़ सुनना, प्रशंसा सुनना बहुत ज़्यादा पसंद होता है और ये इनकी सबसे बड़ी कमजोरी होती है। इनका कुछ गुण होता है। ये लोग स्वभाव से बहुत ज़्यादा विनोदी होते हैं, यानी कि हंसी मजाक करना, हास्य विनोद करना इनको बहुत ज़्यादा पसंद होता है। विनोदी होने के अलावा ये लोग स्वभाव से बहुत रचनात्मक होते हैं, भावुक होते हैं, उदार होते हैं, गर्म दिल के होते हैं और हंसमुख होते हैं, यानी कि हंसी मजाक ये लोग हमेशा करते रहते हैं।
इनकी जो नापसंद होती है वो होता है कोई इंसान इनको अनदेखा कर दे, यानी कोई इंसान इनके सामने से गुजर जाए और इनको देखे नहीं, इनसे बात नहीं करे, इनकी तारीफ नहीं करे, ये इनको पसंद बिल्कुल भी नहीं होता है। ये लोग हमेशा अपने जीवन में एक राजा या एक रानी के तरह अपने जीवन को व्यतीत करना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो ये था टी नाम वालों का स्वभाव। अब इसके बाद जानते हैं कि आपको किसके साथ में शादी करनी चाहिए या किसके साथ में अगर आप लव लाइफ में आते हैं, प्रेम संबंध में आते हैं तो आपका फ्यूचर शानदार होगा। सुनिएगा ध्यान से, अगर आपकी शादी मेष राशि के साथ में होती है तो आपका दाम्पत्य जीवन मजबूत रहेगा। इसके अलावा अगर आपकी शादी वृश्चिक राशि के साथ में होती है तो भी आपकी शादी अच्छी रहेगी। इसके अलावा अगर आपकी शादी धनु राशि के साथ में होती है या मीन राशि के साथ में होती है तो भी आपका दाम्पत्य जीवन या आपका लव लाइफ बहुत ज़्यादा मजबूत होगा और कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। मित्रों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, Yt Mishra को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को आपको हर जगह शेयर कर देना है। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, धन्यवाद।